तो दोस्तो मेरा नाम है राहुल स्वागत आपका टेक्निकल वर्कटिव चैनल पर दोस्तो अगर आपका एग्सास्ट फैन नहीं चल रहा है तो उसमें क्या प्रॉब्लम है कैसे चेक करना है और उसे कैसे ठीक करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ कभी कबार क्या होता जो एक्सास्ट फैन की मोटर होती है वो जाम हो जाती है जिसके वीजसे हमारी एक्सास्ट फैन चलती है तो आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि एक्सास्ट फैन की जो मोटर जाम तो नहीं है क्या होता इसके अंदर जो बुश लगी होती हो खराब हो ज जाती जिसके विए से हमारी मोटर वर्क नहीं करती है कभी कवर क्या होता है जब इसकी सप्लाइ को ओन करते हैं मोटर कुछ सेकंड के लिए चलती फिर रुख जाती है ऐसा लगता कि मोटर जाम है तो इसके Louder ऑपर मैंने वायर कनेक्ट कर दिया बट्यापर जो एक्जूसर्म हमारा नहीं चल रहा है और हम चेक एंढ़ इसके अंडर क्या प्रॉब्लम है तो नहींके इसके स्विच को उफ कर देते हैं और इसको खोल देते हैं जहां झानेक्सम्र लग वह है उसको खोल लेंगे इसके बाद हम इसके connection को check करेंगे देखिए आपर मैंने दो screw को खोल दिया तीसरे screw को भी खोल दिया अब इसके back cover को हम यहां से हटा देते हैं तो यहां पर आपको connection दिखाई दे रहा है देखिए आपर एक capacitor भी लगा हुआ है तो सबसे पहले हमें क्या करना है इसके अंदर हमें check कर लेना यहां पर जो वायर इसमें connect हो रुखिए वो proper connect है कि नहीं कभी का और क्या था वायर निकल जाती है जिसके इसे motor को proper supply नहीं पादे देखिए आपर में supply की दो wire black और red वाली वायर यहां पर connector में connect हो रुखिए और यहां पर हम दूसरे साइड में देखते हैं यहां पर जो रेड वाली वायर हो single wire नहीं पर winding के connect हो रुखिए इस टाइप से आपर connection हो रुखिए और capacitor की wire बीच वाले वायर और कोने वाले wire से connect हो रुखिए जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है आपको चेक कर लेना है सबसे पहले हमें चेक करना है यहां पर जो main supply की wire ह कई वो wire खराब तो नहीं हुए जिसके विए से हमारा exhaustment वर्क नहीं कर रहा है तो इस चेक करने के देखें आपर मैंने बल्ब होल्डर ले लिया और यहां पर हम इसके connector भी लगा देखें आपर क्या है exhaustment में supply आ रही है बट यहां पर motor हमारी नहीं चल रही है तो चेक करना motor हमां क्या है motor की winding को चेक करने के लिए हमसे सबसे पहले क्या करना होता है जो transistor की wire इस में connect हो रोख है उसको वहां से निकालना होता है ताकि हम जो भी इसमें वाइंडिंग की वाइर है किसी में 3 होती है किसी में 4 वाइर भी होती है बट यहाँ पर जो वाइंडिंग की जो वाइर निकली हुए है थीन है यहाँ पर देखें के cutting एक ड्यक्स को चेकर cleanup है मना ने न है almost यह और इसके तो extension modus को pass न जा ले ताकि यहाँ पर वायर कनेक्ट कर सकेए, हमें क्या करना है यहाँ पर जो bulb holder की यूँ वायर है, उसमें से किसी भी एक तार को हमें क्या करना, socket की एक per inglis pad लगाना, किसी भी ट Eagles लगा सकते हैं, तो यहाँ पर मैं bulb holder के black वाले wire को socket के पहले वाले टर्मिलिप लगा रहता हूँ और जो red वाली wire है हमें इस type से पकड़ लेना है तो देखिए यहाँ पर मैंने एक wire को पहले वाले टर्मिलिप लगा दिया था उसे socket के दूसरे wire टर्मिलिप लगा दिया है और bulb को हमने यहाँ पर रख दिये है ताकि हम चेक कर सके और यहाँ पर सीरी टासमिलिप हमारा बंचुका है देखिए दोनों को टैस्ट करते हैं हमारा जो बल्ब चल रहा है तो हमें आप क्या करना है इन 3 वायर को इस type से हमें चेक करना है तो यहाँ पर तीनों वायरों को एक एक करके चेक करना है देखिए बैने ब्लू और येलो वाली वायर पर लगा है बल हमारा जल रहा है इसका मतलब यहाँ पर यहाँ पर हम ब्लू वाले और रेड वाले पर लगा है यहाँ पर भी बल जल रहा है इसका मतलब यह दोनों वाइंडिंग की वायर भी ठीक है इसी टाइप से हमें जो लास्ट वाली वायर यलो और रेड वाली बची यह देखिए आप लगा है यहाँ पर भी बल हमारी जल रहे इसका मतलब वायंडिंग करवानी पड़ी जिससे आपकी मोटर ठीक हो जाएगी तो यहाँ पर कभ फिर वायंडिंग इवायर दूसरी बड़ी पर यहाँ पर ऑदी के लगाना किन मतलब यह बादी के लुछ प्रापर यहाँ चलॉथ इसका मतलब यह जो motor short नहीं इस टाइप से आपको check कर लेना है अगर यहाँ पर bulb जलता इसका मतलब भी होता है कि motor short हो रखी है यहाँ पर motor short भी नहीं और यहाँ पर जो इसकी winding ठीक है कभी कवर क्या होता जो exhaust pan का capacitor होता वो weak हो जाता है इस case से हमार exhaust pan work नहीं करता है तो इस case में आपको दूसरे capacitor change कर देना है देखिए आपर मेरे पास 2.5 MFD का दूसरे capacitor था तो यहाँ पर मैं इसे change कर देता हूं तो जैसे जैसे wire पहले connect हो रखा था वैसे हमें connect कर देना है तो यहाँ पर जो रेड वाली वाइर ती यह पर पहले वाले terminal पर connecting ती तो यहाँ पर हमें इस रीड़ वायर को connect कर देते श। कि की सम है पर देखिए पहले starve प्धिया वाला के साथ कनेक्ट हो रखा था यूई ट्रमील पे तो इससे हमंने इस Su לכ ठीना एक तर्वन है तो देंगे पर मैंने फिले वाले के रे में पर एक्षर कर लेते हैं तो यहां पर इसके को मैं लगा जा जा लेता हूं तो देखिए अवर को लगा दिए फेन होआया है इसके सफ्लाइग को दुबार चालो करते हूं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस बेल आइकोन को प्रेस कर देने जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में